पेट्रोलिंग के दौरान मिली सूचना के आधार पर पांचपावली पुलिस टीम ने डकैती तैयारी कर रहे पाँच आरोपियों को गिरफ्तार किया, जबकि एक अंधेरे का फायदा उठाकर भाग गया। इनमें से दो आरोपियों को 16 महीने पहले तड़ीपार किया गया था। इनमें से दो आरोपियों को 16 महीने पहले तड़ीपार किया गया था। बावजूद इसके वे शहर में आकर फिर अपराध की तैयारी कर रहे थे। गिरफ्तार आरोपियों के नाम बारसी नगर निवासी राकेश और बाबा उर्फ खटिया नरेश छोड़ापे, ढीवरपुरा निवासी मनोज उर्फ मच्छी सोमाजी नान्ने, शांतिनगर निवासी लोकेश देव सिंह मरई, गुलशन नगर निवासी फिरोज उर्फ टेन आबिद अंसारी, वैशाली नगर निवासी दीक्षित देवानंद मिश्रा बताए गए हैं, जबकि ठक्कर ग्राम निवासी करण ब्राह्मणे फरार हो गया।
बीस तारीख को साढ़े बारह के करीब रात में हमें मालूमात मिली कंट्रोल रूम से कि कुछ पाँच छः लोग जो है, जो शीतला माता मंदिर खैरीपुरा जो है उसके पीछे में बैठ के कुछ तो भी प्लान कर रहे हैं और उनके हाथ में शस्त्र है, ऐसी मालूमात मिली। तो उसके ऊपर से हम स्टाफ, डीबी स्टाफ लिए और वो मालूमात जो P S, P I Shri Mende साहब को दिए और घटनास्थल पर रवाना हुए। रवाना होने के बाद हमने देखा कि कुछ लोग जो अंधेरे का फ़ायदा लेके वहाँ बैठे हुए हैं, तो एक आदमी को हमने वहाँ बारीकाई से जाके क्या मालूमात चल रही उनकी, क्या प्लान बन रहा है, इसके लिए बताए। उसके बाद में वो वहाँ गया, हल्की सी मालूमात निकाली तो पता चला कि वो कहीं तो भी दरोड़ा डालने की तैयारी में थे। तो फिर हमने पूरा डीबी स्टाफ लेके वहाँ पे घेराव डाले। घेराव डालने के बाद में उनको धरपकड़ चालू की। धरपकड़ चालू करने के बाद हमने वहाँ पांच आरोपी को अपने ताबे में दिए। एक आरोपी जो है वहाँ से भाग गया। तो पांच आरोपी की पंच जो है उनके सामने हमने झड़ती लिया, तो उसमें से चाकू, तलवार, एक लोखंडी रॉड, ऐसे कुछ सामान जो है वो बरामद हुए, जो कि दरोड़ा डालने की तैयारी में इस्तेमाल किए जा सकते हैं। तो उनको हमने ताबे में लिए और पुलिस स्टेशन में लाए। पुलिस स्टेशन में लाने के बाद फिर उनके ऊपर उनमें से जो दो आरोपी थे तो वो तड़ीपार थे। हमने जब रिकॉर्ड उनका देखे तो उनमें हमें समझ में आया कि वो जो दो आरोपी है वो तड़ीपार है और तड़ीपारी का उल्लंघन करते हुए वो पुलिस स्टेशन पांचपावली की हद्द में रह रहे हैं। तो उनको हमने फिर सब पांच जनों को ताबे में लिए, उनका यहाँ सीआर दर्ज किया और तीन सौ नव्यानवे, चार सौ दो, आईपीसी, चार पच्चीस भारतीय हथियार कायदा, एक से एक सौ बयालीस, एक सौ पैंतीस मुंबई पुलिस एक्ट के तहत गुना दर्ज किए।
रात करीब 12:50 को पेट्रोलिंग कर रही पुलिस टीम में शामिल नंद किशोर वाल्दे को कंट्रोल रूम से सूचना मिली कि लालगंज खैरीपुरा में शीतला माता मंदिर के पीछे कुछ लोग जमा हैं और किसी अपराध की तैयारी में हैं। जानकारी मिलते ही पुलिस टीम मौके पर पहुंची और जगह को चारों तरफ से घेर लिया।
आरोपियों ने भागने का प्रयास किया, लेकिन सफल नहीं हो सके। पुलिस ने पांच को पकड़ लिया, लेकिन करण अंधेरे का फायदा उठाकर फरार हो गया। पुलिस ने आरोपियों के पास से घातक हथियार और डकैती में उपयोग किए जाने वाला सामान मिला है। जांच में पता चला है कि फिरोज और दीक्षित को 28 जनवरी 2020 को दो वर्ष के लिए तड़ीपार किया जा चुका था। उनकी सजा पूरी होने में अभी आठ महीने का समय बाकी था। बावजूद इसके दोनों ने बिना पुलिस की अनुमति के शहर में पहुंचे और अपराध की तैयारी में थी। कैमरा पर्सन माइकल के साथ क्षितिजा देशमुख की रिपोर्ट।